दोस्तों, नफरती भीड़ या यूँ कहे कि कट्टरपंथी भीड़ों का जो झुंड होता है, वो इतना ज़्यादा सर चढ़कर अपने नफरत को अंजाम दे रहा है जिसको लगाम लगाने वाला कोई नहीं है। क्योंकि अगर लगाम लग गया होता तो इस तरीके से हम बार बार आपको ऐसी खबरें लाकर नहीं दिखा रहे होते कि देखिए फलाने जगह, फलाने स्टेट में इस तरीके से मुसलमानों को निशाना बनाया गया, मुसलमानों को पीटा गया, मारा गया, क्योंकि नफरती चिंटुओं का नफरत जो है वो सर चढ़कर बोल रहा है। हरियाणा में भी आप देख ही चुके हैं कि किस तरीके से हिंसा भड़की और आज ही खबर पता लगी कि बिट्टू बजरंगी और मोनू मानेसर जो है वो नूह हिंसा के आरोप में जो है वो आरोपी है ही नहीं। बिट्टू बजरंगी के बारे में तो पता चला कि वो पुलिस के साथ बदतमीजी कर रहा था, पुलिस हथियार जो है पुलिस का जो लूट कर ले गया था, इस वजह से उसे गिरफ्तार किया गया है। सोचिए कमाल की बात है। और मोनू मानेसर को तो कहा दिया, कह दिया गया, क्लीन चिट दे दिया गया एक तरीके से देखा जाए कि उसने ऐसा कोई हिंसात्मक बयान, हिंसात्मक बातें नहीं कही है जिसे मोनू मानेसर को गिरफ्तार किया जा सके। तो ये दो दो लोग थे जिसकी वजह से कहा जा रहा था, आरोप लग रहा था, जिन इसकी वीडियो आपने सोशल मीडिया पर भी देखी कि बिट्टू बजरंगी किस तरीके से जीजा आ रहे हैं, फूल माला का स्वागत करना, ये सब आपने देखा। और जब इसे ऐसे बोल दिया जाए कि इसने कोई अपराध नहीं किया है, ये तो है ही नहीं दंगाई, इनके ऊपर तो कोई आरोप ही नहीं है, तो फिर सोचिए उन नफरतियों का क्या। उन नफरतियों को तो शह मिलेगा ही इन सब खबरों को देखकर कि भैया हम कुछ भी करेंगे, हमें कोई कुछ नहीं करेगा। और ख़ासकर बीजेपी शासित राज्यों से ऐसी तस्वीरें जो है अब आनी आम हो चुकी है, जहां पर मुसलमानों को कैसे प्रताड़ित किया जाता है, कैसे मारा जाता है, कैसे घर से निकाल कर मारने की धमकी दी जाती है, वो मैं एक बार फिर से आपको इस खबर में बताना चाहूँगी, क्योंकि आपको अभी हक है। आप भी जानिए कि कैसे जो है आजकल एक कौम को, एक समुदाय को मारने के लिए खुला आहन किया जाता है, लेकिन कार्रवाई के नाम पर ज़ीरो। कार्रवाई क्या होती है? कुछ नहीं होती है। और अगर आप पूछेंगे तो आपको कोई जवाब भी नहीं दिया जाएगा कि क्यों कार्रवाई हो रही है, किस वजह से हो रही है। अब मैं आपको ये जनरल मिरर की खबर है वो दिखाना चाहूँगी और इस खबर में लिखा जा रहा है कि भाजपा शासित राज्य उत्तराखंड, जहाँ पुष्कर धामी जो है वो इन दिनों अतिक्रमण और अवैध बताकर कई सारे मुसलमानों के घरों को ढाया भी जा रहा है। वीडियो में भी मुसलमानों की मस्जिद ही दिख रहे हैं जो ये डालते हैं, प्रचार करते हैं कि मैं कैसे जो है उत्तराखंड में विकास कर रहा हूँ। उस विकास की गंगा में जो है सिर्फ मुसलमानों का मस्जिद, घर, दरवाज़ा, यही सब टूटता हुआ वीडियो में भी मैंने देखा था उस दिन। लेकिन आज मैं बताती हूँ फिर से उत्तराखंड की जो तस्वीरें हैं वो ये हैं कि खुल्लम खुल्ला आहन किया जा रहा है। कट्टरपंथियों की भीड़ ने मुसलमानों के घर पर हमला कर दिया। जय श्री राम के नारे लगाते हुए बोला कि बाहर निकलो, आज तुम्हें हम नहीं छोड़ेंगे। मतलब अब मुसलमान अपने घर में भी सेफ नहीं है। पहले तो गाय के नाम से लिंच कर दिया जाता था, दाढ़ी टोपी देखकर मार दिया जाता था, पीट दिया जाता था, मुसलमान है नाम जान करके उन्हें कर दिया जाता था, लेकिन अब जो है वो अपने घरों में भी सेफ नहीं है, क्योंकि ये जो नफरती लोग हैं वो जय श्री राम का नारा लगाते हुए घर तक जा पहुंचे हैं और कहा है कि तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, तुम्हें मैं ऐसे नहीं छोड़ने वाला। उत्तराखंड में लगातार मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है, खुले धार्मिक सभाओं के जरिए प्रदेश छोड़ने की धमकियां दी जा रही है, लेकिन सत्ता में बैठे लोग मुंह में दही जमाए हुए हैं। ना मोहब्बत की दुकान बोल रही है और ना ही जो बीजेपी सबको साथ लेकर चल रही है वो भी इस पर कुछ नहीं कह रही है। आप इस खबर को देख सकते हैं कि अब मुसलमान अपने घरों में भी वो सही से नहीं रह सकते। अब कहाँ रहें ये मोदी जी को ही बताना पड़ेगा, क्योंकि मोदी जी का भारत है और मोदी जी के भारत में मुसलमान कहाँ रहेंगे ये भी मोदी जी डिसाइड कर दे, फिर पता चलेगा कि कहाँ पे रहेंगे मुसलमान, उनको कौन सा कोना दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा या कहाँ भेज दिया जाएगा, क्योंकि आजकल बात बात पर पाकिस्तान भेजा जाता है। तो ऐसे में मोदी जी आप आइए और आकर कहिए कि मुसलमानों को कहाँ रहना है और वो कहाँ सुरक्षित होंगे। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।